तिल के लड्डू लगभग हर किसी को खाना पसंद होता है और क्या बात हो जब लड्डू मिक्सी में बने, वो भी मात्र पाँच मिनट में। ठंडी का मौसम है और इस मौसम में ना कोई भी किचन में बहुत ज़्यादा देर खड़ा होना बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है। तो इन लड्डुओं को आप बना के एक महीने तक स्टोर करके इसका आनंद उठा सकते हैं।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
लड्डू को बनाने के लिए सबसे पहले हम तिल को भून के तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने नॉन स्टिक पैन लिया है, आप नॉर्मल कढ़ाई में भी इसे भून सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने पूरा एक बाउल तिल लिया है, वजन से ये 200 ग्राम तिल है। सभी चीज़ों को नापने के लिए आप कोई एक बर्तन सेट कर लीजिएगा और उसी से नाप के डालिएगा, तो जो ये लड्डू है ना आपके परफेक्ट बन के तैयार होंगे। अब आपको करनी है यहाँ पे तिल की भुनाई। गैस का आंच धीमा रखें और इसे लगातार चलाते हुए भुनें। तिल के लड्डू की खास बात यही है कि मात्र पाँच मिनट में ये बन के तैयार हो जाता है, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है और ना ही इसे बनाने में कोई झंझट है। बस इस लड्डू को बनाते समय एक काम हमें अच्छे से करना है, वो है तिल की भुनाई। तो धीमी आंच पे इसे लगातार चलाते हुए आपको तब तक भुनना है जब तक कि इसका कलर जो है वो हल्का सा चेंज ना हो जाए और तिल अच्छे से फूलने ना लगे। तो तिल यहाँ पे भुन गया है और इसका कलर भी आप देख सकते हैं कि पहले से चेंज हो गया, हल्का सा ये ब्राउन हो गया है। थोड़ा सा तिल अगर मैश करके देखेंगे तो तिल अच्छे से मैश हो रहा है, या फिर थोड़ा सा तिल अगर आप खा के देखेंगे तब भी आपको पता चल जाएगा कि तिल अच्छे से भुन गया है। अगर तिल को आप बहुत ज़्यादा भुन दीजिएगा तो इसमें एक कड़वाहट आ जाती है। तो बस मेन काम है तिल को अच्छे से भुनना। तो अब आप क्या करें कि गैस बंद कर दें और इसे एक दूसरे बर्तन में फटाफट से ट्रांसफ़र कर लें, क्योंकि तिल अभी काफ़ी गर्म है। पैन में छोड़ दीजिएगा तो नीचे बर्तन से ये जलने लगेगा। तिल को हम एक तरफ रख देंगे ताकि ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाए, उसके बाद हम इससे लड्डू बनाएंगे। इसी के साथ हमें चाहिए होगा गुड़। तो एक कप तिल के लिए हमें तीन चौथाई कप गुड़ का इस्तेमाल करना है, मतलब एक कप से थोड़ा सा कम। तिल यहाँ पे पूरी तरीके से ठंडा हो गया है। अब हम इसे मिक्सी के जार में डाल लेंगे। तिल अगर थोड़ा सा भी गर्म होगा और हम इसे ग्राइंड करेंगे ना तो तिल में से तेल निकलने लगेगा। तो जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाए उसके बाद ही आप इसे जार में डालें। तो पूरा यहाँ पे आपको तिल नहीं डालना है, थोड़ा सा यहाँ पे मैंने तिल बचा लिया है, इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। अब आप क्या करें कि जार का ढक्कन लगा लें और इसे पल्स पे पीसें, मतलब एक बार मिक्सी चलाइए, फिर रोकिए, फिर चलाइए, फिर रोकिए। इस तरीके से आपको तीन चार बार इस प्रोसेस को करना है। तो ये देखिए तिल का यहाँ पे एक दरदरा सा पाउडर बन गया है। अगर आप इसे लगातार चलाते हुए पीसिएगा तो इसमें से तेल निकलने लगेगा, ये एक जगह इकट्ठा हो जाएगा, तो लड्डू का जो स्वाद है वो ख़राब हो जाएगा। अब हम इसमें गुड़ डाल देंगे और हाँ, गुड़ को आपको क्या करना है कि बारीक बारीक काट के डालना है।
क्योंकि अगर आप मोटा-मोटा तोड़ के डाल दीजिएगा तो जब वो मिक्सी में ग्राइंड होगा तिल के साथ तो कहीं-कहीं उसके पीसेस रह जाएंगे, तो लड्डू जब खाएंगे मुंह पे पड़ेगा तो वो अच्छा नहीं लगेगा। और इसी के साथ मैंने आधा चम्मच घी डाला है, इससे लड्डू का स्वाद भी बढ़ जाता है और लड्डू के ऊपर एक बहुत अच्छी शाइनिंग आ जाती है। तो जार का ढक्कन लगा के इसे भी मैंने यहाँ पे पल्स पे पीस के तैयार कर लिया है। और ये देखिए लड्डू के लिए यहाँ पे हमारा मिश्रण बनके तैयार हो गया है। और ये अगर आप थोड़ा सा मिश्रण हाथ में लेके बांध के देखेंगे ना तो ये अच्छे से बंध जा रहा है। इस लड्डू के लिए ना ही आपको पाक बनाने की ज़रूरत है, ना ही कोई एक्स्ट्रा मेहनत करने की ज़रूरत है। बस पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाता है। थोड़ा सा तिल जो हमने बचा के रखा था वो भी हम यहीं पे डाल के अच्छे से मिला लेंगे। इससे लड्डू देखने में अच्छा लगेगा और जब आप खाइएगा ना तो स्वाद आपको बहुत अच्छा आएगा। वैसे भी ठंड के मौसम में तिल हमें ज़रूर खाना चाहिए और अगर आप बैचलर हैं तब भी आप इन लड्डुओं को बहुत ही आसानी से बना के तैयार कर सकते हैं। लड्डू का साइज़ आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, छोटा या बड़ा। तो यहाँ पे देखिए एक लड्डू बन के तैयार हो गया है और ये कितनी आसानी से बन गया है। इसी प्रकार से आप बाकी लड्डुओं को भी बना के तैयार कर लीजिए। आप इस लड्डू को किसी भी एयर टाइट कंटेनर में पैक करके एक महीने तक इसका आनंद उठा सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और यहाँ पे मैं एक पीस आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ कि ये कितना अच्छा सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। नॉर्मली जो हम तिल के लड्डू बनाते हैं उन लड्डुओं से ये जो लड्डू होते हैं ये काफ़ी सॉफ्ट होते हैं और तिल का जो फ्लेवर है वो इसमें बहुत अच्छा आता है। उम्मीद करती हूँ कि रेसिपी आपको पसंद आई हो। मैं चलती हूँ इसका आनंद उठाने अपने परिवार के साथ। रेसिपी को बनाने में कोई भी समस्या है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूँ। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।